आज इस लेक्चर के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं maximum efficiency और maximum power transfer में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। इस क्वेश्चन को मैं दोबारा समझा देता हूं, यानी कि बहुत सारे लोगों के मन में डाउट होता है कि क्या maximum efficiency पर अगर कोई मशीन या कोई Transformer ऑपरेट कर रहा है तो उस समय क्या maximum power भी ट्रांसफर हो रही होगी। इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। बड़ा ही डेलिकेट क्वेश्चन है, आप यकीन नहीं करेंगे कि जब, जब इनिशियल टाइम थे, यानी कि जब हम इंजीनियरिंग अपने डेवलपमेंट पे थी एडिसन के टाइम पे, तो ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन था। हर कोई ये मान के चलता था कि शायद कोई मशीन अगर maximum efficiency पे ऑपरेट कर रही है तो वो maximum power भी ट्रांसफर कर रही होगी, ठीक है। इस क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे इस लेक्चर में। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले खास बात, इनको आप जानते होंगे, ये है थॉमस अल्वा एडिसन। ये वो पहले बंदे थे जिन्होंने एहसास करा, जिन्होंने रियलाइज करा कि अगर कोई मोटर जो है वो maximum efficiency पे ऑपरेट कर रही है तो इसका ये मतलब नहीं है कि maximum power भी ट्रांसफर हो रही है, यानी कि maximum efficiency and maximum power transfer are two different things, ठीक है। और ये जो थे इन्होंने ये सबसे पहले ये बात बताई और एक्सेप्ट करी कि दोनों चीजों में काफी अंतर है। क्या अंतर है उसको हम इस लेक्चर में सीखेंगे। सबसे पहले एक एक चीज पकड़ते हैं। सबसे पहले efficiency की बात कर लेते हैं। बहुत सारे लेक्चर ऑलरेडी मैं इस पर ले चुका हूं। अगर हम बात करते हैं Transformer से, तो ये जो पूरा क्वेश्चन है ये मैं आपको Transformer से समझाने की कोशिश करूंगा। सेम कॉन्सेप्ट आप किसी मोटर या मशीन में भी अप्लाई कर सकते हो। तो अगर efficiency की बात की जाए तो मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर बताया हुआ है आपको कि जो भी हम इनपुट पावर देते हैं उसका कुछ पोर्शन लॉसेस में चला जाता है और कुछ पोर्शन जो है वो आउटपुट पावर में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। नाउ यहाँ पे efficiency जो होती है वो जनरली क्या होती है, आउटपुट अपॉन इनपुट होती है। और इसका क्या मतलब होता है, यानी कि कितना परसेंट, यानी कि पावर कितनी कंज्यूम करी लोड ने divide by power supplied by the source, यानी कि कितना पोर्शन ऑफ पावर जो है वो हमारा लोड तक पहुंचा, percentage of input power that is consumed by load, यानी कि कितना पोर्शन जो भी हमने पावर दी इनपुट में, हमने जो भी पावर दी सोर्स से, उसका कितना पोर्शन लोड ने एब्जॉर्ब करा या लोड ने कंज्यूम करा, ये जो चीज है यानी कि परसेंटेज जो होती है इसके बारे में efficiency बात करती है, ठीक है। नाउ अगर हम maximum efficiency की बात करते हैं तो maximum efficiency से हमारा केवल इतना मतलब होता है कि जो भी तुम इनपुट पावर दे रहे हो उसका मैक्सिमम पोर्शन लोड कंज्यूम कर रहा है, ठीक है। यानी कि आपने इनपुट पावर कितनी देनी है इससे कोई मतलब नहीं है, अगर वो maximum efficiency पे वर्क कर रहा है तो उस समय जो भी तुम पावर दोगे इनपुट उसका मैक्सिमम पोर्शन आगे लोड कंज्यूम करेगा और लॉसेज ऐसे टाइम पे मिनिमम हो रहे होंगे, यानी कि जब हम maximum efficiency की बात करते हैं तो लॉसेज मिनिमम हो रहे होंगे। क्लियर हो गया। इंपॉर्टेंट चीज इनपुट पावर यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि maximum power है, ठीक है। तो ये जो इनपुट पावर की बात कर रहा हूं यहाँ पे, ये maximum power नहीं है जो कि ट्रांसफर की जा सकती है इन केस ऑफ Transformer, ठीक। यहाँ पे आर्बिट्रेरी इनपुट पावर यानी कि कोई भी सर्टेन इनपुट पावर हो सकती है जिसपे तुम्हें maximum efficiency मिलेगी। तुम ये नहीं कह सकते कि ये इनपुट पावर ही maximum power है जो कि हम सोर्स से एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं या Transformer में ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। तो खास बात यानी कि जो टैगलाइन आ जाती है वो कि हम लोग जब maximum efficiency की बात करते हैं तो हम लोग यहाँ पे हमारा पूरा फोकस होता है कि कितने एफिशिएंटली पावर ट्रांसफर हो रही है, ना कि कितनी ज्यादा पावर ट्रांसफर हो रही है, ठीक है। तो हम लोग इग्नोर कर देते हैं maximum power transfer को, हम लोग यहाँ पे पूरा फोकस होता है efficiency पे, यानी कि कितने एफिशिएंटली, यानी कि हमारा मिनिमम लॉसेस पे, यानी कि maximum efficiency का क्या मतलब हो गया, यहां से हम एक वर्ड समझ सकते हैं। Maximum efficiency का मतलब हो गया ऐसे टाइम पे जब पावर ट्रांसफर हो रही होगी तो मिनिमम लॉसेस होंगे, minimum losses. Okay, तो this is what we called maximum efficiency. ठीक, आगे चलते हैं। नाउ अगर मैं बात करता हूं maximum power की, तो maximum power का सिंपल सा मतलब क्या है कि maximum power जो कि ट्रांसफर की जा सकती है लोड तक, यानी कि किसी भी सिस्टम में एक आपने अगर कोई सोर्स लगाया है, कोई लोड लगाया है, तो लो-, एक, एक सर्टेन पावर होगी जो कि मैक्सिमम तुम उस लोड तक दे सकते हो, चाहे जो भी कर लो, ठीक है, उसके ऊपर वो पावर नहीं दी जा सकती, ठीक है। तो वो जो maximum power होती है, जब हम लोग maximum power की बात करते हैं तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है कि कितने एफिशिएंटली वो maximum power जा रही है। हमारा केवल फोकस जो होता है वो किस पे होता है, हमारा पूरा का पूरा जो होता है वो फोकस होता है maximum power पे। नाउ आपको पता होगा maximum power theorem जो तुमने पढ़ी है, Transformer में भी मैंने आपको पढ़ाई है और हमने जनरली थ्योरम पढ़ी भी है, तो आपको पता होगा कि जो maximum power theorem होती है वो किस पे डिपेंड करती है, लोड एंड सोर्स के इंपिडेंस मैचिंग पे। यानी कि अगर हमारे पास कोई ऐसा सर्किट है जिसमें सोर्स इंपिडेंस और लोड इंपिडेंस एक दूसरे से मैच कर गए कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट के साथ, तो ऐसे में क्या होगा, maximum power transfer हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ की टैगलाइन क्या निकल के आती है, यहाँ पे हमारा पूरा फोकस होता है कि maximum power जो हम ट्रांसफर कर सकते हैं उस पर होता है कि कितनी maximum power transfer कर सकते हैं, कितना एफिशिएंटली कर सकते हैं, इस चीज को हम लोग इग्नोर कर देते हैं, ठीक है। इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। मान के चलते हैं हमारे पास कोई Transformer है जिसमें इनपुट 100 वाट दे रहा हूँ, लॉसेस हो रहे हैं 6 वाट के और आउटपुट मुझे मिल रहा है 94 वाट। नाउ ऐसी कंडीशन में Transformer जो होगा वो maximum efficiency एग्जिबिट करेगा और ये कितनी होगी, 94%, सिंपल सा कैलकुलेशन। नाउ अगर हम बात कर लेते हैं दूसरे केस की, एक और केस ले रहा हूं, इस केस में हम लोग चार सेम Transformer है, ठीक है, ऊपर वाला जो Transformer है वही नीचे वाला भी है। अब मैंने इनपुट पावर 100 वाट से बढ़ा के 400 वाट कर दी है, लोड हमारा सॉरी लॉसेज जो है वो 200 वाट हो गए हैं, क्योंकि जब पावर इनपुट बढ़ाओगे तो लॉसेज भी बढ़ गए हैं, और ऐसे केस में आउटपुट पावर तुम्हें मिल रही है 200 वाट। नाउ ऐसे केस में अगर efficiency निकालूंगा तो efficiency निकल के आती है 50%। नाउ अब बहुत ध्यान से देखने वाली बात है, अगर मैं पहले केस की बात करूं तो देखो ऐसे में तुम्हें maximum efficiency मिल रही है 94%, लेकिन जो तुम आउटपुट पावर, आउटपुट पावर मतलब जो लोड को पावर मिल रही है, जो लोड कंज्यूम कर रहा है वो कितनी है, वो maximum power नहीं है जो लोड तक ट्रांसफॉर्म की जा सकती है, ठीक है। यानी कि अगर आपने maximum efficiency मिल रही है तो पावर आपकी मैक्सिमम नहीं होगी जो लोड तक पहुंच रही है। जबकि अगर दूसरे वाले केस की बात करें तो ऐसे केस में देखो efficiency तुम्हारी कितनी है, efficiency 85% है, यानी कि efficiency मैक्सिमम नहीं है, लेकिन आउटपुट पावर जो मिल रही है 200 वाट, ये क्या है, maximum power है जो कि ट्रांसफर की जा सकती है लोड तक। यानी कि अगर हमारे पास सोर्स है और अगर मैं चाहता हूं कि फिक्स रेटिंग का सोर्स है और मैं चाहता हूं लोड तक maximum power पहुंचे, तो ऐसे केस में आपको efficiency के साथ कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। लेकिन अगर मैं चाहता हूं एफिशिएंटली पहुंचे तो ऐसे केस में तुम्हें maximum power के साथ कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। आई होप समझ में आ गया होगा एग्जांपल, ठीक है, इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्लियर हो गया होगा। तो अगर मैं डिफरेंस इनके समझने की कोशिश करूं तो फॉर maximum power, अगर मैं चाहता हूं कि maximum power transfer हो, तो देखो maximum power transfer करने के लिए मुझे लोड करंट को बढ़ाना पड़ेगा, ऑब्वियस सी चीज है। देखो वी आई कॉस फाई होता है, अब ऐसे केस में सप्लाई वोल्टेज कांस्टेंट है, कॉस फाई भी कांस्टेंट है क्योंकि लोड का पावर फैक्टर मान लेते हैं फिक्स है। तो ऐसे केस में अगर तुम्हें Transformer से Maximum power transfer करवानी है तो ऐसे केस में क्या होगा, करंट की वैल्यू बढ़ानी पड़ेगी, लोड करंट बढ़ेगा। अगर लोड करंट बढ़ाओगे तो लोड करंट बढ़ने से कॉपर लॉसेस बढ़ जाएंगे, क्योंकि copper losses I square R होते हैं। कॉपर लॉसेस बढ़ गए तो efficiency डाउन हो जाएगी, क्योंकि हम जानते हैं कि efficiency जो होती है वो लॉसेस के साथ निगेटिव में काम करती है, यानी कि लॉसेस बढ़ने से efficiency डाउन होती है, जबकि करंट जो है वो एक पावर के लिए जरूरी है। तो इसीलिए यानी कि ये वो डिफरेंस है, या कह सकते हैं ये वो रीजन है जिसकी वजह से Maximum power पे efficiency आपको कम मिल रही है। ठीक है, तो ये क्लियर हो गया होगा। Efficiency, maximum efficiency पे आपको Maximum power नहीं मिलती है जल्दी, और मैक्सिमम, अ, अ, पावर पे maximum efficiency नहीं मिलती। ऐसा क्यों होता है, रीजन आपके सामने है। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो अगर जनरली केस की बात करी जाए तो generally at maximum power transfer efficiency is 50%। आपने पढ़ा भी होगा DC machine में, ये क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि अगर कोई मशीन है, कोई मोटर है, कोई Transformer है, वो अपनी Maximum power transfer कर रहा है, उस समय efficiency कितनी होगी, तो इसका आंसर होता है 50% और लेस देन 50%, यानी कि 50% के आसपास जनरली इसकी maximum efficiency होती है। Maximum efficiency नहीं, 50% के आसपास इसकी efficiency होती है जब आप Maximum power transfer कर रहे होते हो। ठीक है, तो I hope ये लेक्चर आपको समझ में आया होगा। अगर मैं इसको दो एक एक लाइन में कंक्लूड करूं तो maximum efficiency का मतलब है कि कितनी एफिशिएंटली हम पावर को ट्रांसफर कर पा रहे हैं, यानी कि कितने कम लॉसेस के साथ हम इनपुट पावर को अपने लोड तक पहुंचा पा रहे हैं, इसे हम कहेंगे maximum efficiency. और जब हम बात करते हैं Maximum power की, तो इसका मतलब क्या हुआ, कितनी ज्यादा पावर तुम सेंड कर सकते हो लोड तक, यानी कि वो Maximum power जो लोड एक्सट्रैक्ट कर सकता है सोर्स से, इरेस्पेक्टिव ऑफ लॉसेस। इसमें हमें लॉसेस पे ध्यान नहीं देना होता है। ठीक है, तो यहाँ पे इस लेक्चर को मैं कंक्लूड करूंगा। अगर ये लेक्चर पसंद आए लाइक कर सकते हैं, कुछ नया सीखा है तो कमेंट सेक्शन जरूर बताएं। अगर आपको, अ, कोई भी डाउट है इससे रिलेटेड तो आप वो भी कमेंट सेक्शन बता सकते हैं। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद।